कि आपकी बेटियाँ जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता, आपकी बेटियाँ जिन्होंने भारत का नाम विश्व के पटल पर रोशन किया, आपकी बेटियाँ जिन्होंने तिरंगा भारत के विश्व के पटल पर लहराया, आपकी बेटियाँ जिन्होंने विश्व के पटल पर राष्ट्रगान को गौरवान्वित किया, आज आपकी बेटियाँ खुले आसमान के नीचे जंतर मंतर पर बैठी हैं और वो न्याय मांग रही हैं। तो न्याय किससे मांग रही है, अभी ये बात समझने की जरूरत है। वो न्याय मांग रही हैं उन्हीं लोगों से जिन लोगों के खिलाफ कभी आमिर खान बोल रहे थे और आप उनको पाकिस्तानी बता रहे थे, जिन लोगों के खिलाफ कभी नसीरुद्दीन शाह बोल रहे थे आप उनको पाकिस्तानी बता रहे थे, जिन लोगों के खिलाफ कभी पत्रकार बोल रहे गौरी लंकेश जैसी बोल रही थी जिसको गोली मार करके शांत कर, लेकिन आप लोग उस समय कहते थे कि नई सरकार हमारी है, हिंदू राष्ट्र बनेगा, अखंड भारत बनाएँगे। आज उसी सरकार की लाठियां आपकी बेटियों के और आपकी पीठ पर पड़ रही हैं। आज आपको मालूम हुआ कि आप भी हिंदू नहीं हो, इस देश का जाट भी हिंदू नहीं है, तो फिर हिंदू कौन है? नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल नागपाल और आप देख रहे हैं सोशल मीडिया। मैं आज उसी लेवल पर बात करना चाह रहा हूं जिस लेवल पर, जिस स्थिति पर, जिस स्टेज पर देश खड़ा है, इसकी शुरुआत कहां से और कैसे हुई थी। इसकी शुरुआत 2014 में जब बीजेपी की सरकार आई और बीजेपी ने हिंदुत्व के आधार पर देश भर में सरकार बनाई, भारी बहुमत के आधार पर, तो जो लोग सरकार में बैठे थे उनके मन और मस्तिष्क में ये बात आ गई, या जो हमारे मंसूबे हैं उनको पूरा करना, हमको रोकना किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि विपक्ष जो है वो एकजुटता की भूमिका में नहीं था। उस समय तमाम देश के अंदर जो एक्टिविस्ट थे उन्होंने आवाज़ उठाई और कहा कि ये देश के लोकतंत्र के लिए खतरनाक है, लेकिन इस देश के अंदर जो अपने आप को कट्टर हिंदू समझते हैं वो सरकार के पक्ष में खड़े थे और वो कहीं ना कहीं अगर कोई मुसलमान आवाज़ उठाता था तो कहते थे कि पाकिस्तान चले जाओ, कोई दलित आवाज़ उठाता था तो कहते थे ये तो अम्बेडकरवादी हैं, ये तो नक्सलवादी हैं, अगर कोई सिख आवाज़ उठाता था तो कहते थे कि ये तो खालिस्तानी है, वगैरह वगैरह। लेकिन वो दौर गुजरा। पहले दौर की जो सरकार थी, पाँच साल जब सरकार को होने लगे तो सरकार ने देखा कि उसने डरा धमका करके मुसलमानों को खामोश कर दिया, आ, उसने डरा धमका करके इस देश के और जो माइनॉरिटी के लोग थे उनको खामोश कर दिया, जो लोग, जो पत्रकार आवाज़ उठा रहे थे न्याय के लिए उनको दिन दहाड़े गोली मार दी गई, जो एक्टिविस्ट लोकतांत्रिक या जमहूरियत को मजबूत करने की बात कर रहे थे उनको सरेआम उठा करके जेलों में ठूंस दिया गया। तो बोलने वाले अब लोग बचे नहीं हैं। तो बोलने वाले जब लोग नहीं बचे तो सरकार को मनमानी करने से रोकेगा कौन? तो जो लोग सरकार के पक्ष में खड़े थे, जो लोग ये कहते थे कि नहीं सरकार जो है वो ठीक कर रही है और हिंदुत्व की सरकार और भारत को हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, अखंड भारत बनाएंगे, वगैरह वगैरह बहुत सारी बातें कहते थे और गले में भगवा झंडा डाल करके, गले में भगवा पटका डाल करके देश के कोने कोने में जा करके, देश के गली मोहल्ले में जा करके जय श्री राम के नारे लगा करके बताने की कोशिश करते थे कि हम कट्टर हिंदू हैं और हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। जबकि जो लोग हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, मेरा उनसे एक सवाल था कि आपने हिंदू राष्ट्र बनाने के ध्येय से, आपने हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए यात्राएं निकाली, सरकारें बनाई, योगी सरकार उसी बात पर काम कर रही है, बीजेपी की मोदी सरकार जो वो हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए काम कर रही है, लेकिन आप मुझे बताइए कि चालीस मोदी सरकार वोटों के आधार पर मोदी सरकार बनी है और जिस आधार पर मोदी सरकार बनी और जो लोग सरकार के साथ खड़े थे, जैसा इस वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बताया कि जब उन्होंने सिखों को रोका खालिस्तानी बता करके, अम्बेडकरवादी बुद्धिस्टों को रोका कि आप तो नक्सलवादी हो, माओवादी हो और इस देश के जो मुस्लिम हैं उनको पाकिस्तानी कह करके बदनाम करने की कोशिश की गई। अब वो लोग जो कहीं ना कहीं अपने आप को कट्टर हिंदू कहते थे, हम तो कहते थे हम तो बहुत बड़े बहुत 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 बड़े वाले हिंदू हैं, अब उनका नंबर आया है। जब मुसलमान पिटता था तो तब सब लोग खामोश थे, जब दलित पिटता था, दलित की बेटियों के साथ में रेप होते थे तो तो सब लोग खामोश थे। जब इस देश के अंदर सिखों का कत्लेआम हुआ तो तब सब लोग शांत थे, खामोश थे। लेकिन अब नंबर उनका आया है जो लोग अपने आप को ये कहते थे कि हम कट्टर हिंदू हैं। अब आप मुझे बताइए कि पिछले दिनों में अगर इस देश के अंदर किसानों को जो कमेरा जातियाँ हैं जो अपने आप को हिंदू कहती है, कहती हैं हम कट्टर हिंदू हैं, और राकेश टिकैत की स्टेटमेंट है कि हम तो क्या नाम राम के वंशज हैं, हम तो रघुवंशी हैं। तो आप समझिए कि जब उन लोगों को सरकार को अपनी मांगों को मनवाने के लिए तेरह महीने तक दिल्ली के बॉर्डर पर बैठना पड़ा, एक हज़ार से ज़्यादा किसानों की मौत हो गई, ऐसी स्थिति में हिंदुओं की सरकार, हिंदू किसान और राम के वंशज रोड पर बैठे हैं, तो या तो ये सरकार हिंदुओं की नहीं है, या जो लोग किसान बॉर्डर पर बैठ करके अपनी मांगें मनवा रहे थे, कह रहे थे कृषि कानून गलत है, ये नहीं होना चाहिए, या फिर वो हिंदू नहीं थे। दोनों में से एक तो हिंदू नहीं है। अगर दोनों हिंदू होते और हिंदुओं की सरकार में हिंदुओं का शोषण हो तो ये तो संभव नहीं है। वो मुसलमान तो नहीं थे, वो बुद्धिस्ट तो नहीं थे, वो जैनी तो नहीं थे, वो खालिस्तानी तो नहीं थे, वो हिंदू ही थे। तो हिंदुओं की सरकार में हिंदुओं को अपनी मांग मनवाने के लिए तेरह महीने तक रोड पर बैठना पड़ा। तो ये विचारणीय प्रश्न है इस देश के सामने कि क्या वो हिंदू नहीं थे, उनकी मांगें मांगी गई। आज जब एक समय वो था कि जब दलितों की बेटियों के साथ में शोषण होता था, अत्याचार होता था, मनीषा वाल्मीकि कांड हुआ और देश के अंदर तमाम ऐसे हत्याकांड हुए। बुलंदशहर के अंदर एक वाल्मीकि महिला जो प्रेग्नेंट थी, उसका टोकरा एक ठाकुर समाज के कपड़े की महिला के के कपड़ों से छू जाने पर उसकी पीट पीट कर हत्या कर दी गई। बुलंदशहर के अंदर एक कत्यावली गाँव में वाल्मीकि समाज की बेटी के साथ बलात्कार हुआ, उस घर को आग लगा दी गई, मवेशियों को आग लगा दी। तब इस देश के अंदर ये किसी ने नहीं कहा कि हिंदू की बेटियों के साथ में हिंदुओं का शोषण हो रहा है। लेकिन आज सोचिए कि हरियाणा, उत्तर हरियाणा के अंदर मिर्चपुर कांड हुआ, गोहाना कांड हुआ, तमाम ऐसे कांड हुए बीस साल के अंदर जो दलितों के साथ में, वाल्मीकियों के साथ में, चमारों के साथ में, अन्य शेड्यूल कास्ट की जातियों के साथ में हुए, तमाम लोग खामोश थे। और हरियाणा का मुख्यमंत्री ये कहता था कि मैं जाट पहले हूँ और मुख्यमंत्री बाद में हूँ। यानी शोषण करने वाले जो लोग थे जाट, वो अपने आप को सवर्ण हिंदू समझते थे, वो कट्टर हिंदू मानते थे और कहते थे कि मुख्यमंत्री हमारा है, हमारा शोषण कौन करेगा। तो आज सवाल यहाँ ये खड़ा होता है कि जिन जिन शेड्यूल कास्ट की लड़कियों का बलात्कार हुआ, जिन शेड्यूल कास्ट के लोगों के घरों में आग लगाई गई, वो तो कम शिक्षित थे, वो तो बहादुर नहीं थे आपकी नज़र में, वो तो क्या नाम है, गरीब थे, गुरुवा थे, मजदूर थे, कोई सरकार उनकी नहीं थी, सुनने वाला उनका नहीं था, तो आपने उनका शोषण किया। लेकिन आज सवाल यहाँ खड़ा होता है कि आपकी बेटियाँ जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता, आपकी बेटियाँ जिन्होंने भारत का नाम विश्व के पटल पर रोशन किया, आपकी बेटियाँ जिन्होंने तिरंगा भारत के विश्व के पटल पर लहराया, आपकी बेटियाँ जिन्होंने विश्व के पटल पर राष्ट्रगान को गौरवान्वित किया। आज आपकी बेटियाँ खुले आसमान के नीचे जंतर मंतर पर बैठी हैं और वो न्याय मांग रही हैं। तो न्याय किससे मांग रही है, अब ये बात समझने की जरूरत है। वो न्याय मांग रही हैं उन्हीं लोगों से जिन लोगों के खिलाफ कभी आमिर खान बोल रहे थे और आप उनको पाकिस्तानी बता रहे थे, जिन लोगों के खिलाफ कभी नसीरुद्दीन शाह बोल रहे थे आप उनको पाकिस्तानी बता रहे थे, जिन लोगों के खिलाफ कभी पत्रकार बोल रहे, गौरी लंकेश जैसी बोल रही थी जिसको गोली मार करके शांत कर दिया गया, जिन लोगों के खिलाफ कभी जिग्नेश बोल रहा था जिसको जेल में ठूसना पड़ा, जिन लोगों के खिलाफ कभी चंद्रशेखर बोल रहा था जिसको सोलह महीने जेल में बिताना पड़ा, जिन लोगों के खिलाफ हमारे और आ, मेरे जैसे तमाम एक्टिविस्ट बोलते हैं, कहते हैं कि सरकार गैर संवैधानिक काम कर रही है, लेकिन आप लोग उस समय कहते थे कि नई सरकार हमारी है, हिंदू राष्ट्र बनेगा, अखंड भारत बनाएंगे। आज उसी सरकार की लाठियां आपकी बेटियों के और आपकी पीठ पर पड़ रही हैं। आज आपको मालूम हुआ कि आप भी हिंदू नहीं हो, इस देश का जाट भी हिंदू नहीं है, तो फिर हिंदू कौन है? ये बात समझनी चाहिए। हिंदू हैं इस देश के अंदर कौन? ठाकुर कौन? ब्राह्मण कौन? लालाजी। वही पंद्रह फीसद लोग जिनको सवर्ण कहा जाता है वो हिंदू हैं, बाकी इस देश के मूल निवासी हैं। और मूल निवासी चाहे जाट हो, गुजर हो, यादव हो, पटेल हो, कुर्मी हो, चमार हो, चूड़ा हो, खटीक हो, पासी हो, धानक हो, ये जितनी मूल निवासियों की जातियां हैं, आपको हिंदू के नाम पर बरगलाया जाएगा, आपके बच्चों के गले में भगवा पटका डाल करके गली गली घुमाया जाएगा। लेकिन जब आपको न्याय की होगी, जब आपको न्याय चाहिएगा, तो अगर आप शेड्यूल कास्ट का शोषण करके खुश हो जाते हो, तो आज आपके सामने सवाल है कि आज आपकी गोल्ड मेडलिस्ट बेटियां जंतर मंतर पर बैठी हैं, पंद्रह दिन से बैठी हैं, कब तक बैठेंगी ये बड़ा सवाल है। आपके पक्ष में इस देश का क्रिकेट का भगवान कहे जाने वाला, ब्राह्मण जाति से आने वाला सचिन तेंदुलकर का एक ट्वीट तक नहीं आता है, वो भी खिलाड़ी है। आपके पक्ष में वो तमाम सवर्ण समाज के खिलाड़ी नहीं बोलते हैं क्योंकि वो सवर्ण हैं, वो सरकार की गोद में बैठे हैं, और आप ओबीसी हैं, आप जाट हैं, आप गुजर हैं, आप चमार चूड़े खटीक पासी हैं, आप वंदना कटारिया हैं, आप साक्षी मलिक हैं, आप गीता फोगाट हैं। आपके साथ में इस देश का सिस्टम नहीं खड़ा है क्योंकि आप हिंदू नहीं हो, और जो लोग हिंदू हैं, हिंदू लोग सरकार में बैठे हैं, और वो अपने पांच बार के छह बार के सांसद ब्रजभूषण सिंह जो जाति से ठाकुर हैं और यूपी के अंदर ठाकुर की बाबा आदित्यनाथ योगी की सरकार है, जो खुद ठाकुर समाज से आते हैं, वो उसको गिरफ्तार नहीं करेंगे। आप चीखते रहिए, चिल्लाते रहिए, आपको अपनी ताकत का उस समय एहसास हुआ होगा। मैं कहना चाहता हूं कि जिस दिन ये बात हुड्डा जी ने कही थी कि मैं जाट पहले हूं, मुख्यमंत्री बाद में हूं, उस समय वो ताकत में थे, तो उस समय शेड्यूल कास्ट की एफआईआर नहीं हुई। लेकिन आज मैं हुड्डा जी से कहना चाहता हूं कि आज आपकी समाज की बेटी, आपकी जाति की बेटियां रोड पर बैठी हैं और उनको अपनी एफआईआर कराने के लिए तुमने शेड्यूल कास्ट की एफआईआर नहीं होने दी थी, आज तुम्हारी एफआईआर ठाकुर समाज के लोग नहीं होने दे रहे, तो शोषण तुम्हारा भी हो रहा है। आज तुम्हारी बेटियों को अपनी एफआईआर कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाना पड़ रहा है। ये तो गोल्ड मेडलिस्ट हैं, इन्होंने तो भारत का नाम रोशन किया है, तो शर्म आनी चाहिए। अगर तुमने उस समय वो गलती नहीं की होती तो आज तुम्हारे साथ ये गलती नहीं हो रही होती। जिस समय शेड्यूल कास्ट पिट रहा था, जिस समय मुसलमान पिट रहा था, अगर तुम उस समय उनके साथ खड़े होते तो आज तुम नहीं पिटते, क्योंकि मोदी की सरकार में, मनुवादियों की सरकार में, हिंदुओं की सरकार में इस देश के मूल निवासियों की बहन, बेटियां, जायदाद, प्रॉपर्टी कुछ भी सुरक्षित नहीं है, क्योंकि मनुस्मृति के अनुसार ना आपको पढ़ने का अधिकार है, ना आपको लिखने का अधिकार है, ना आपको धन संपत्ति अर्जित करने का अधिकार है। आप गुलाम हो, शूद्र हो, आपको यही मनुस्मृति जो वो सिखाती है। तो जिन लोगों ने भी पहले मैंने कहा कि अगर जब दलित पिट रहा था, मुसलमान पिट रहा था और दूसरी जातियाँ पिट रही तो आप तालियां बजा रहे थे, अब आपका नंबर आया है। तो मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ, अभी भी वक्त है, सुधर जाइए। जिनको आप अपना आइडल मानते हो, आपके आइडल वो नहीं है, आपके आइडल अंबेडकर हैं, छोटू राम है, भगत सिंह है, चौधरी महाराज सिंह भारती हैं, ये तमाम फूले कबीर, नानक, रैदास ये आपके आइडल हैं। अपने महापुरुषों को पढ़िए और इस देश की एकाकी को बनाइए, ताकि ये जो बेटियां रोड पर बैठी हैं और पुलिस वाले इनके साथ बदतमीजी कर रहे हैं, बेटियां रो रही हैं, इनका रोना बंद हो। और कम से कम आप ये समझिए, आज के बाद अगर देश के अंदर कहीं भी एस सी एस टी पर कोई भी अत्याचार शोषण होता है तो उसके खिलाफ आप भी बोलिए, क्योंकि मुझे दुख होता है कि जब वंदना कटारिया के घर के सामने जब ओलंपिक में हॉकी टीम हार जाती है तो उसके घर के सामने जातिवादी गुंडे चमार चमार कह करके नारा लगाते हैं। उस समय गीता, बबीता और साक्षी जो देश की बेटियां हैं, ये ट्वीट नहीं करती हैं, बल्कि ये प्रधानमंत्री जी के साथ सेल्फी लेकर के ट्वीट कर रही होती हैं। तो आपको भी खड़ा होना पड़ेगा अगर आप ये चाहते हो कि आपके साथ कोई खड़ा हो। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य सिर्फ इतना था ताकि इस पूरे प्रोटेस्ट में, पूरे गेम के पीछे कौन लोग हैं और जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको ये मालूम हो सके कि आपका असली दुश्मन जो है वो कौन है। आपके असली दुश्मन मुसलमान नहीं है, आपके असली दुश्मन इस देश के अंदर जो है वो दलित नहीं है, आपके असली दुश्मन वही हैं जिनको सर छोटू राम कहते थे, ए मेरे भोले किसान मेरी दो, दो बात ले मान, एक तो बोलना सीख ले और एक दुश्मन को पहचान। जिसको डॉक्टर अंबेडकर ने कहा कि जिस दिन इस देश की कमेरा जातियाँ S C S T O B C एक मंच पर आकर के बहुजन समाज बना लेंगे, उस दिन आप मांगने वाले नहीं, आप देने वाले बनोगे। आज हमारी बेटियां न्याय मांग रही हैं, अगर सरकारें आपकी होती, इस देश पर रूल आपका होता, क्योंकि संख्या आपकी ज़्यादा है, तो आपको न्याय मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। धन्यवाद।